मॉडलिंग बचपन से ही एक शौक़ था, अच्छा लगता था टीवी में देखना, मॉडल्स को देखना। अच्छे फिनाले में भी मिस्टर इंडिया का सिलेक्शन हो गया है।
जी।
आप देखिए जब जो गोल था कि मिस्टर बिहार बनना है, मिस्टर बिहार जीतना है, वो छः
जी। किसान के बेटे ने मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीतकर देश के साथ बिहार का भी नाम रोशन किया।
अब मॉडलिंग करना हम छः साल पहले से स्टार्ट किए थे, दो हज़ार सोलह से स्टार्ट किए थे।
जी।
तो उस समय धीरे धीरे बहुत मेहनत करके स्ट्रगल के सफलता मतलब थोड़ा थोड़ा मिलता था, लेकिन
मुझे आशा थी कि ये एक दिन ज़रूर बिहार ट्रॉफी लेगा।
मिस्टर बिहार के बाद मिस्टर इंडिया के लिए जाना है और अपने राज्य को वहाँ पर रिप्रेजेंट करना है।
जी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय और आप देख रहे हैं AJAY BTH NEWS channel. दोस्तों अभी हम मौजूद हैं बिहार के पश्चिम चंपारण जगदीशपुर में, जहां पर किसान के बेटे ने मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीतकर देश के साथ बिहार का भी नाम रोशन किया। आइए इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हो।
हाँ, धन्यवाद।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम सौरभ सिंह है।
कहाँ से हैं आप?
आ, हम जग जगदीशपुर से हैं, जगदीशपुर पश्चिमी चंपारण से हैं।
जी। आप कभी सोचे थे मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीतकर बिहार के साथ इंडिया का भी नाम रोशन करेंगे?
आ, जी आ, ये चीज़ सोच के ही हम इस चीज़ के लिए इतना मेहनत किए थे और बहुत ही मेहनत किए थे क्योंकि हमको अपने ज़िला और अपने राज्य का नाम रोशन करना था, इसके लिए मेहनत किए और वो चीज़ हम पूरा करते हैं।
जी। मॉडलिंग कब से करते हैं आप?
अब मॉडलिंग करना हम छः साल पहले से स्टार्ट किए थे, दो हज़ार सोलह से स्टार्ट किए थे।
जी।
तो उस समय धीरे धीरे बहुत मेहनत करके स्ट्रगल के सफलता मतलब थोड़ा थोड़ा मिलता था, लेकिन छः साल बाद एक जो पहला था टारगेट, जो गोल था कि मिस्टर बिहार बनना है, मिस्टर बिहार जीतना है, वो छः साल बाद हुआ है।
जी। आप मॉडलिंग क्यों चुने?
मॉडलिंग बचपन से ही एक शौक़ था, अच्छा लगता था टीवी में देखना, मॉडल्स को देखना, अच्छे से रहना, पहनना, ये सब अच्छा लगता था मॉडलिंग में, इसलिए मॉडलिंग को सेलेक्ट।
जी। आपके गुरु कौन हैं?
मेरे गुरु बस मेरे माता पिता है इस लाइन में।
जी। आपने मॉडलिंग किए हैं, बिहार का नाम रोशन किए हैं, कितना संघर्ष किए हैं आप?
संघर्ष आपको जैसे बताया कि छः साल से संघर्ष जारी है, मतलब यहाँ गांव से स्टार्ट हुआ, बेतिया आया, बेतिया से पटना गया, पटना से दिल्ली, फिर दिल्ली से बेतिया, फिर पटना, ऐसे मतलब इस छः साल में ऐसे ऐसे संघर्ष आए कि मतलब बहुत बार ऐसा हुआ कि आ, घर पे आके बैठना पड़ा। फिर एक वो होता था कि नहीं ये गिव अप कर देते, नहीं हो पाएगा, लेकिन बहुत ऐसे टाइम पे आ, घर वालों से मिलता था हौसला कि नहीं कर सकते हैं, मेहनत है ये, लेकिन उसके बाद घर वालों से जब मिलता हौसला, उसके बाद फिर ये मुकाम हासिल हुआ।
जी। इसमें कितना खर्चा आ जाता है?
देखिए खर्चा का तो बहुत ही आता है।
जी।
अभी स्टार्टिंग फेस में, इस लाइन में स्टार्टिंग में आपको खुद पे खर्चा करना होता है, खुद के पर्सनालिटी बनाने पे खर्चा करना पड़ता है, अच्छे से अच्छा पहनना, अच्छा खाना, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीना, इसमें ही खर्चा करना पड़ता है।
जी। कहाँ से आप तैयारी कर रहे थे मॉडलिंग का?
अब मॉडलिंग का तैयारी तो हम पहले तो गए, जैसा बताया कि पटना गए, दिल्ली गए, तो यहाँ पे हम तैयारी करने का कोशिश किए, बट वहाँ पे पैसे बहुत ज़्यादा लगते थे, इस वजह से हम वापस फिर घर पे आ गए और फिर यहाँ पे खुद से तैयारी किए, ऑनलाइन वीडियोज़ वगैरह देख के या फिर जो इसमें था पहले उससे जानकारी लेके खुद से तैयारी किए, फिर पटना गए, फिर थोड़ा बहुत पटना से किए और तब।
जी। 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 आपके पिताजी क्या करते हैं?
पिताजी किसान हैं।
जी, किसान हैं।
जी।
आगे आपने क्या प्लान बनाया है?
आ, आगे अभी आ, मिस्टर बिहार के बाद मिस्टर इंडिया के लिए जाना है और अपने राज्य को वहाँ पे रिप्रेजेंट करना है नेशनल में जाके।
जी। कब तक जाना है?
आ, जब वो हो जाए, वैसे तो सिलेक्शन हो गया है, फिनाले में भी मिस्टर इंडिया का सिलेक्शन हो गया है।
जी।
अब देखिए जब डेट आ जाए।
जो स्टूडेंट हैं, आने वाला भविष्य हैं, अगर वो आना चाहते हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अगर वो आना चाहते हैं तो वो कुछ सोचे नहीं, कुछ समझे नहीं, वो आ जाए, आए इस लाइन में आए, अपना मेहनत करे, आएंगे तभी जानेंगे, सोचने से कुछ नहीं होगा। पहले आए, एक स्टेप ले, जब वो आएंगे, देखेंगे, समझेंगे कैसे है, क्या होता है, तब उनको और अच्छे से जानकारी मिलेगी और ट्रेनिंग लेंगे तो उनको और सीखने को मिलेगा और जब वो सीखेंगे तो वो आगे अच्छा करेंगे।
जी। जी। कितना तक एजुकेशन है आप?
अब मेरा एजुकेशन ग्रेजुएशन फाइनल है। और
जो मॉडलिंग करना चाहते हैं बिहार में, तो कहाँ सबसे बेस्ट रहेगा तैयारी करने के लिए?
देखिए, सबसे बेस्ट तो अभी पटना ही है। बिहार में अभी एक ही जगह है पटना, जहाँ पे आप इसका तैयारी कर सकते हैं।
जी। पटना में कितने दिन तक आप तैयारी किए?
अब पटना में अभी तो वहाँ से हम ऑनलाइन ट्रेनिंग लेते थे, लेकिन जब शो था, फाइनल था, तो वहाँ पे दस दिन ट्रेनिंग लिए।
जी। जी।
जी।
आइए इनके पिताजी से मिलवाते हैं। आपके बेटे ने मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीत कर आए हैं, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
किसी भी बाप के लिए ये गर्व क्षण, गर्व जो है सो गर्व की बात है, होती है।
जी।
और मुझे भी बहुत गर्व हो रहा है कि मेरा बेटा इतना मेहनत करके इस मुकाम पर पहुंचा।
जी। जी। आप कभी सोचे थे आपके बेटे मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीतेंगे?
सोचा तो था ही, इसकी लगन इस ट्रैक पर उसका जो मेहनत चल रहा था वो बहुत ही मैंने ऊंच क्वालिटी स्तर का था।
जी। जी। जी।
मुझे आशा थी कि ये एक दिन ज़रूर बिहार ट्रॉफी लेगा।
मी, मिस्टर बिहार का ट्रॉफी जीते हैं आपके बेटे, कितना संघर्ष किए हैं?
बहुत बहुत मेहनत किया है।
जी।
और उसको हम बता नहीं सकते हैं।
जी।
हाँ, बहुत मेहनत।
जब ये मॉडलिंग का तैयारी कर रहे थे तब आपसे आकर कहे होंगे मॉडलिंग का हम तैयारी करेंगे, तो उस वक्त आपका क्या रिएक्शन था?
नहीं, कुछ रिएक्शन नहीं था। हम लोग बोले कि नहीं ठीक है, जो भी ट्रैक अच्छा लगे उस पर अपना काम करो, लेकिन सफलता के लिए काम करो।
जी। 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 आइए सौरभ जी के नानी जी, आइए इनसे बातचीत करते हैं। आपके नाती ने बिहार के साथ इंडिया का भी नाम रोशन किए हैं, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
बहुत अच्छा बहुत अच्छा हमको बहुत खुशी हुआ सुनकर।
जी। जी।
इसको भी आशीर्वाद दिए।
जी।
कहे ठीक है।
आगे क्या देखना चाहते हैं आप?
आगे बढ़े और हम देखेंगे तो उसके बाद हम बता देंगे।
जी। जी। देशवासी और बिहारवासियों को आप क्या कहना चाहेंगे?
देशवासी बिहारवासी को यही कहना चाहेंगे कि वो जो चाहते हैं, जो करना चाहते हैं, जिस चीज़ में उनका इंटरेस्ट हो वो उसमें करें।
जी। जी।
और उनके गार्जियन से हम यही कहना चाहते हैं कि जिसमें वो इंटरेस्टेड है, जो जिसमें उनकी खुशी है, वो उनको वो करने दे।
जी।
वो जिसमें खुशी होती है वो ना वो लोग इंसान अच्छे से करते हैं, मेहनत से करते हैं, तो उनको वो करने दे, वो उसमें सफल हो जाएंगे।
जी। जो मॉडलिंग में तैयारी करना चाहते हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
उनको कहना यही चाहेंगे कि आप आइए, पहले एक स्टेप लीजिए, सीखिए, ट्रेनिंग लीजिए, इसके बारे में जानिए और अपना स्टार्ट करिए।
जी। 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 कितना दिन लग जाएगा उन लोगों को सफल होने में?
देखिए, मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है, वो जिस तरीके से मेहनत करेंगे, जितना डेडिकेशन दिखाएंगे, उसके ऊपर डिपेंड करता है।
जी। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bharat माता की जय, वंदे मातरम।